आज मैं आप लोगों के समख्षे कच्छा छे पार्ठ चार अपना हिंदोस्तान कहां है के पर समत्ता लेके आ रहा हूं तो सबसे पहले सही पिकल्ब चुनकार है लिखिए हम समख्षे में जूम रहे हैं सत्याग्राय के आंधोलन के भू मंदली करण के वैरुसाई करण के तो इसका उत्तर है भू मंदली करण के क्या है उत्तर है इसका भू मंदली करण के तो हम सबी लोग भू मंदली करण के मत में जूम रहे हैं दूसरा है धन के कोस भरे होने पर भी नहीं है लालज, संतोस, दया, स्रंगार तो इसका उत्तर है संतोस क्या नहीं है, संतोस धनके कोस भरे पड़े हुए हैं पर संतोस नहीं है अब अगला खालिस्थान भरे तो खालिस्थान है जन सेवा का भाव कहां है यहाँ पर क्या आएगा भाव जन सेवा का भाव कहां है खानमबर साथचर्था का खालिस्थान है चिंतन का विस्थार नहीं है तो साथचर्था का आंदोलन क्या है आंदोलन साथचर्था का आंदोलन है पर चिंतन का विस्थार नहीं है गानमबर टीवी टेलीफोन बज रहे पर आपस में बंद है हमारे आपके टीवी और टेलीफोन तो बज रहे पर आपसी वारतलाव यानि यहाँ पर आपस में बात बंद है क्या आएगा यहाँ पर बात आएगा घानमबर आओ खूजें सकल विश्व में अपना कहा है क्या ची हिंदुस्तान हिंदुस्तान प्रस्मों के उत्तर लिखें प्रस्म नमबर टीसरा है का नमबर हम सारी दुनिया किन साधनों से घूम रहे हैं उत्तर हम सारी दुनिया टीवी और टेलीपॉन से ही घूम रहे हैं हम घर बैठे देजविदेश के समाचार सुम रहे हैं और मुबाल के माध्यम से हम देश विदेश की खबरें या दूर रह रहे रिस्तेदारों की जानकारी हासल कर सकते हैं सभी जन सामान इस तर्ता के पढ़ना लिखना सीख जाए साथ छड़ता से यह आसा है कि सभी जन सामान इस तर्ता के पढ़ना लिखना सीख सके अगला प्रिस्ण है गानमबर भूम अंडिली का रणक का परिवारों पर क्या प्रभाव पढ़ा है? भूम अंडिली करण का परिवारों पर बुरा प्रभाव पढ़ा है आपसे समरस्ता समाप्त हो गई आपसे संबंद तूचके हैं परिवार के सदस्यों से बाचीन बंद है इनमें आपसे संबंद समाप्त हो चुके हैं अगला प्रस्ण है मन को जो आंदोलित कर दे कभी ने ऐसा क्यों कहा है उत्तर है मन के भावों को बदल देने वालिक का बधारा मिठ चुकी है मन में देश, प्रेम, समता, एकता, मर्यादा, पालन, अन्याय की समाप्ति, न्याय की प्राप्ति के लिए जन जन में हलचल पैदा करने के लिए काप रचना करना क्यों रुप गया है अगला प्रस्ण है धन के कूस भरे हैं लेकिन फिर भी संतोस कहा है का भाव इसपर्ष्ट कीजिए, उत्तर हैं लोगों में धन एकत्र करने की प्रवत्ती बढ़ चुकी है, उनके खजाने में धन भरा बढ़ा हुआ है, फिर भी वे उचित अलुचित साधनों से धन एकत्र करने में जुटे हुए हैं, देश, समाज, एवं जन की उन्हें चिंत नहीं है, वे धन लोलूप बन चुके हैं, एन कैन प्रकारेण धने का त्रित करना उनका एक मात्र सिद्धान्त बन चुका है, अगला प्रश्ण है, अपना हिंदोस्तान कहां है, काविका संकेत के सूर है, तो उत्तर है, हिंदोस्तानी धन कमाने की चेश्टा में देश छोड़कर विदेशों में बस गए हैं, और वे अपनी उर्जा और ग्यान का उप्योग विदेशों में कर रहे हैं, जिससे वे देश संपन्न हो रहे हैं, लोग हमारे हैं, पर विदेशों में काम कर रहे हैं, अपने ग्यान और सब्विता उन लोगों को प्रभाव उन लोगों पर प्रभाव डाल रही है वे अपने देश अपने समाज अपने सांस्क्रेटी सब्विता को भूल चुके हैं तो अपना हिंदुस्तान कहा है इस पंति का आसे यही है चानमबर कविता में उन लेखित कवियों की नाम लिखिये तो कविता में उन लेखित है कवियों का नाम कविकुर्गुरू, काली दास, राजा भोज, सूर्दास, तुलसी दास, सूरकांत्रपाठी निराला, रामधारी सिंग दिनकर, रहीम दास, रस्खान, आदि कवियों का झाल झाल